नमस्कार हिंदुस्तान, नमस्कार महराश्ट्र, नमस्कार पुने, आज या ठिकानी मला खुब जब इमान वाटतों कि जा मातित मी उबाहे, ती माती भारत रत बाबा साहिब अमबेड कर, समाच सुदारक महात्म फुले, या अन्साल ख्या थोर देश पकतांची कर्म भूमि है, दोस्तों, दोस्तों जिस देश में लोगों को ही अपने आपको पिछड़ा सिद्ध करने की होड लगी हो, मैं आप से पुछना चाहता हूं मित्रों क्या वो देश आगे बढ़ सकता है, नहीं, जहेन में ये सवाल बार बार आता है, कि जो देश 300 साल बाद आजादी की स ले पाया, आज 70 साल के बाद भी इस देश की दशा इसका गार पर खड़ी है, कि उसका हर समुदाय आरक्षन की आवक शक्ता महसूस कर रहा है, दोस्तों ये आरक्षन मात्र 10 साल तक दे आ गया था, लेकिन कहीं राजनाइतिक कारणों से इस अवधी को आगे बढ़ाया गय और आज ये आरक्षन एक सियासी खिलोना बन चुका है दोस्तों, सियासी खिलोना बन चुका है, और यही सियासी स्वार्थ के लिए और यही सियासी स्वार्थ के लिए जात्पात के हथियार्थ से लोगों समाज को बाटने वाले लोगों ने हम जैसे युवाओ को भी इस आरक्षन की लालच में घूस खोरी दे के ब्रहमित कर दिया है दोस्तो परिणाम आज मेरे गुजरात में कोई अपनी संपन्न जाती के लिए आरक्षन मांग रहा है याद दिलादू दोस्तों बगत से सिफ तेईस साल में देश के लिए शहीद हो गए थे वो एक जट सीख थे अखंड भरत के निर्माता सर्दार वल लब भाई खुद पटेल थे यदि वे आरक्षन मांगने निकल गए होते तो आज भी ये तेश अंग्रेजों का मुताज होता दोस्तों जिस तेश का समविदान धर्म निर्पेक्ष होने का दावा करता है उस तेश में बढ़ता हुआ जातिगत आरक्षन उसकी समाज की सम्विदान की वईद्यता पर प्रशन उठाता है समानता के नाम पर ये आरक्षन की बात आ समानता की आग में घी डालने जैसी है दोस्तों जिस पे राज नहीतिक रोटिया से की जाती है अगर इस आरक्षन की विवस्ता को जड़ मूड से मिटाना है तो समाज के सभी वर्गों को पढ़ने का और रोजगर करने का समान अवसर प्रदान करना होगा और इस मैंसी भारत सरकार नहीं बलकि आज तक की आरक्षन की विवस्ता से लभनवित होने वाली पिछडे जाती की संपन प्रजा भी सहाय बन सकती है यदि वे अपने ही गाव के एक गरीप पिडित बच्चे को पढ़ा कर मुख्यधारा में लेकर आए तो देखते ही देखते हिंदुस्तान का हुलिया बदल जाएगा दोस्तों और फिर भी अगर आरक्षण की जरूरत पड़ी तो वह आर्थिक अधार पर होना चाहिए क्योंकि गरीबी जब जाती देखकर नहीं आती तो यह आरक्षण जाती के अधार पर क्यूं दोस्तों उची डाली को छूने के लिए हमें उपर उठना चाहिए ना कि उस डाली को हिच्चुका देना चाहिए ठीक उसी तरह ठीक उसी तरह कमजोर को योग्या बनाकर उसे कारिया सौपना चाहिए ना कि उसे आरक्षण देकर कारिया को हिच्चुका देना चाहिए जाह बहुत बहुत शुक्रिया अक्षद गांधी ने अपनी बात रखी रेजर्वेशन के खिलाफ बहुत बहुत स्वागत है आपका यहां पर अभी नंदन करेंगे जोड़ार तालियों के साथ अक्षद गांधी